हाई गाईज वेल्कम बैक टू माई चानल कैसे हो आप सब आई हो आप सब ठीक होंगे तो आज हम आए हैं चान मिनार फिर से और इस बारा आए हैं अर्ली मॉर्निंग और अभी टाइम हो रहा है सिक्स फिफ्टी थोड़े से क्लोज से शॉप्स थोड़े से उपन है और फिर हम आगे अगरबती लेने यह वाली शॉप्स जो की रमजान में 24 आवर्स ओपन रहती है और हर साल हम लोग यहीं से अगरबती लेते हैं यहां वाली अगरबती बहुत अच्छी रहती है आप लोग भी ट्राइक करिए खासतोर से यह वाले जो प्लास्टिक के बॉक्स रहते हैं वह वाले हमको थोड़ी सी जादा कॉंटिटी चाहिए थे अगरबती की तो वह वाले भाए आ ने ब Cordaga की, जो हमको चाहिए था आभी वasia नहीं है वह नहीं वह वेथ काने के लिए तो हमने डिसाइड किया वान आवर वहीं वेट करने से अच्छा है कि हम थोड़ा सा घूम ले क्योंकि ये फर्स टाइम है हम लोग इतना अर्ली मॉनिंग यहां पर आए है और वो वाले शॉप वाले भाया ने बताया कि जो 24 आवर शॉप स ओपन रहते हैं उनके दो शिफ्ट चलते हैं लाइक सुबा कोई और बैठता है फिर रात पूरी कोई और बैठता है सही है ना लोग कितनी मेहनत करते हैं थोड़े चीजों में और जब हम आ गया है ये वाले सेट्स और इयरिंग बहुत अच्छे दिख रहें थे जितना दूर से अच्छे दिख रहें थे उतना खरीब से भी उतने ही अच्छे दिख रहें थे येरिंग का आपको प्राइज रहेगा 250 से 300 का और सेट का रहेगा 650 भया ने कहां तो मैंने वहां से एक सेट लिया 350 में और ये मैं जूम एन जूम आउट करते हुए चानविदार को और फिर हमारी नजर ये वाली शॉप है पड़ी येरिंग बहुत अच्छे थे बहुत कम दाम के थे ये वाले लेफ्ट साइट वाले 30 और राइट साइट वाले आपको 20 में जसा कि आप प्राइस देख सकते हो और मैंने यहां से भी अच्छे खासे येरिंग लिए हैं ऐसे वाले शॉप से आप भी जरूर कुछ ना कुछ ले बात हमेशा कॉलिटी की नहीं रहती है बात कभी किसी के खुशी के लिए भी होती है यू नेवर नो राइट कि आपके 20 तु 30 रुपीज उनको कितनी ज़्यादा खुशी दे और फिर हमारी नजर पड़ी हिजाब पे जो की 150 से 200 की रेंज में बताया है भाया ने और साइंडल्स और जूती तो सेम रेट ही रहेगा 200 रुपीज और ये वाली शॉप पे आपको सिर्फ और सिर्फ कॉस्मेटेक्स में लेंगे और यहां के येरिंग्स का रेट है 150 रुपीज और ये वाले लॉकेट्स का रहेगा 100 रुपीज ये वाले लॉकेट्स मुझे बहुत जात पसन आ रहे हैं और अर्रेडी 10 तू 11 ले लिया है और मैंने फिर से आज यहां से दो लिया है और ये वाले बैक्स का स्टार्टिंग प्राइज रहेगा 350 से से केंड कॉपी है पता नहीं क्यूं में साथ ऐसा क्यूं होता है इसकी भी वीडियो मेंने डिलीट कर दिये वाइमिस्रेक्स और यहां के बैक्स सच में बहुत अच्छे थे और ये वाले बैंगल जो हम जोड़ा भी बोलते हैं ये 300 से स्टार्ट है और जो नॉर्मल वाले बैंगल से आपको वो पर बैंगल 100 रुपीज या 150 में में मेलेगा और ये वाले यहरिंग्स आपको मेलेंगे 50 रुपीज में और ये वाले खुर्टीज आपको 300 में मिलेंगे और जो बॉटम के साथ है वो 600 में मिलेंगे और आपको ये छोटे बच्छों के जूतीज या फिर साइंडल आपको 100 रुपीज में मिलेंगे और फिर हम आगे मका मजूद के अंदर एक टाइम था जब हम यहां पर आते थे बाबा के साथ अर्ली मॉनिंग जवारी दालने के लिए और अप एक टाइम है हम जल्दी यहां के एरिये में भी नहीं आते हैं वक्त बहुत जल्दी गुजर जाता है मैं पूरा अंदर नहीं गई बस यहां में गेट के अंदर ही थोड़ा सा आके यहां से ही काप्चर किया है मैंने जितना भी किया है और आज भी उतना ही सुकून है यहां पर जैसे की पहले था झाल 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 और यहां मका मजिद का एंट्रेंस जो कि मैंने स्टार्टिंग में शूट नहीं किया था बाहर निकले बाद मुझे याद आया कि अरे मैंने यह वाला शूट नहीं किया तो अभी मैंने शूट कर लिया है और यह रहा चान मिनार और मैं जब जूम करके देखा तो अभी 630 भी नहीं हुए है और माशालला क्राउड है और यह वाले पॉसेस का रेट आपको मिलेगा 300 रुपीज जो कि बहुत अच्छे डिसाइन्स दें हाँ पर और यह वाले पॉसेस आपको 200 में मिलेंगे और अगर क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी ओके है और यह सारे शॉप्स आपको रात में नहीं दिखेंगे यह रात में कहीं ओन लगाते हैं शायद यह अरली मॉनिंग वाले शॉप्स है और यह वाले बांगल्स आपको 80 रुपीज में मिलेंगे जो कि बहुत कालर्फुल है और हमें भी अगर बतिया मिल गए हैं स्टॉप आ गया था तो मैं यह वाली वीडियो यहीं एंट करती हूँ कैसी लगी वीडियो बताएगा जरूर पसनाई तो लाइक करिये शेयर करिये नए है तो सबस्ट्राइब करिये और इंजॉइ करिये फामिली के साथ क्योंकि फामिली फुश है तो हम फुश है